क्या मा किन्नी बार केहा मेरी कोई वी चीजनू हत ना लगाया करो पर तुसी हो की सुन्दी ही नहीं रोहित पैट साल दी अपनी मा पर चीकदे होये कहनदा है पर पुत मैं ता अख़्ा विच्छ हंजू लई रोहित दी मा कहनदी है क्या मा तो हन्नू पता वी है इगुलदस्ता किन्ना महंगा सी अते तुसी तोड़ दिता अपनी मा दी बाहनू जोर नाल दबाउंदे होये रोहित कहनदा है माफ कर दे पुत अग्गे तो ऐसी गलती नहीं होवेगी बोल दे होये मा उत्थे तो चली जानदी है रोहित मैं ताहुन वी बोल दी हां मा जी नू कोई बरिद आश्रम छाड़ दाओ पर तुसी हो की मेरी गल सुन दे ही नहीं रोहित दी पतनी संगीता चीक दे होये कहनदी है मेरी संगीता मेरी जान कुझ ही दिना विच्च तु मा बढ़ने वाली है अते देखपाल दे लई कोई ताँ चाहिदा ना संगीता नू मनाउंदे होये रोहित कहनदा है अच्छा इही संबालेगी मेरे बच्चिया नू अरे हां बाबा कट तो कट इक दाई दा ताँ खर्चा बच जावेगा हाँ हाँ तो अनू ताँ पैसिया दी ही पई रहन दी है तो अनू पता भी है मैं इना दे नाल पूरा दिन की में कट दी हां मगर मच दे हंजू लई संगीता कहनदी है अरे मैं समझदा हां पर तू ही सोच ना करदा सारा कम भीता मा ही करदी है ना संगीता दे कोल बैठ दे होए रोहित कहनदा है मतलब क्या है तो हड़ा सारा कम तो हड़ी मा इकल्ले ही करदी है अते मैं कुछ करदी ही नहीं संगीता अपनी जगा पर तो उठ दे होए कहनदी है अरे नहीं मेरा मतलब एहजा बिल्कुल वी नहीं सी संगीता दे मोड़े पर हात रख दे होए रोहित कहनदा है हाँ हाँ बस करो अते दफ्तर जाओ तुसी वैसे वी कार विच कम करने वाले कट अते खाने वाले ज़्यादा हन संगीता रोहित दी मा दे तरफ देख दे होए कहनदी है चलो ठीक है मैं चलदा हाँ ख्याल रखना अपना वी अते मेरे बच्चे दा वी रोहित बोलदे होए संगीता दे मत्थे नू चुमदा है अते गले लगा के बाय बोलदा है अते दफ्तर दे ले निकल जानदा है पिछे दे कमरे दे द्रवाज्ये पर खड़ी मा अपने पुत्त नू निहार रही हुंदी है उचा के वी अपने पुत्त नू गले नहीं लगा सकती सी अज इस मा दी अख़्ा तो हंजू दी नदिया बह रही सी पर बेचारी करे वी क्या इही ता रोज रोज दाना टक सी हर दिन उस मा दे नाल एहजा ही हुंदा सी हर इक पल उहु कुट कुट के जी रही सी उथे ही द्रवाज्ये पर खड़ी खड़ी मा अपने अतीत विच किते गुआच जान्दी है अरे ओ बुड़ी कम नहीं करेगी क्या संगीता उस मा पर चीक दे होए कहन्दी है रोहित दे दफ्तर जान्दे ही संगीता दार वईया ही बदल जान्दा सी रोहित दे सामने ता उ मा नाल ठीक ठाक नाल पेश आउन्दी सी पर रोहित दे जान्दे ही उस बेचारी मा दे नाल एहजा वहवार कर दी मन्नो जी में कई जनमा दा वैर हो संगीता दा उस मा नाल जिस दा उँ बदला ले रही हो हाँ हाँ नू हुने आई बोल क्या कम है मा इक छड़ी दे सहारे लड़ खडांदे होए आउंदी है वैसे ता उस मा दी इन्नी जादा वी उमर नहीं सी जिस नाल उँ छड़ी ले के तुरे पर संगीता अते रोहित दी मेहरबाणी नाल बेचारी मा दा इहाल सी उँ ठीक नाल तुर तक नहीं पाउंदी सी अते नाही उना तो ठीक नाल कम हो पाउंदा सी पर फिर वी उँ हमेशा हर संभव कोशिश कर दी सी जिस नाल उना दे कर दी महराणी मतलब संगीता खुश रहे पर उँ किठे खुश रहने वाली उस दा बस चले ता बेचारी मा दा खून तक चूस ले चुडेल रात दे सारे पंडे पए होए हन कद साफ करेंगी उना नू संगीता मा पर चीक दे होए कहंदी है पर नू मैं ता रात ही पंडे साफ कर दिते सी अच्छा ता क्या मैं चूट बोल रही हां मा नू अख दिखाऊंदे होए संगीता कहन दी है पहला ता कुझ देर मा संगीता नू इक टाक नाल देख दी है अते याद करने दी कोशिश कर दी हन की पंडे साफ किते सी जा नहीं थोड़ी देर सोचने दे बाद बोल दी हन नहीं नहीं मैं कर दिन दी हां फिर तो तू इनना गुसा ना हो बच्चे पर असर पवेगा तुसी हुन्दी कोण हो मेरे बच्चे दी फिकर करने वाली इक गल हमेशा याद रखना समझी सिसी माँ दि बाहानू चंग जोर्ट के तकका दिन्दे हुए संगीता गेहन दि है तक का देने दे कारण मा गिर जान दी है अते उना दी बुड़ी हड़ियां विच्छ काफी साट वी लग दी है पर हलात कहिए जा फिर किस्मत तो मजबूर मा अख बंद करके गहरा साल इन दी है अते साहस कर उठ जान दी हन अतेकार दे कम्मा विच लग जान्दी हन खाना बन्या वी जा नहीं संगीता चीग दे होए कहन्दी है हाँ हाँ नू हुने लियाई रसोई तो खाना लियांदे होए मा बोल्दी है लड़ खडाउंदे होए मा किसी तरह खाना लिया के अपनी नू संगीता नू दिन्दी हन संगीता खाणे नू बिना चखे देख के ही बोल दी है बुड़ी तेरा दिमाग खराब है क्या कोई प्रेगनेट ओरत नू एहजा सड़या होया खाणा दिन्दा है क्या खाणे दी पलेट नू दूर सिट दे होए संगीता कहंदी है पर नू वड़े बजुर्ग कहंदे हन गर्बवती महला नू साधा आते पोश्टिक हार ही खाणा चाहिदा मा अपनी नू नू समझांदे होए कहंदी है पर संगीता कित्थे समझन वाली उसनू ता हर दिन कोई ना कोई नमा नाटक चाहिदा ही सी हर दिन उ कोई ना कोई नमा नाटक करदी अते उसी भाने उस बेचारी मा दे नाल मार कुट करया करदी सी होर ता होर कई कई दिना तक खाणा वी नहीं दिन्दी सी उस मा दा हाल नर्क दी जिन्दगी तो वी बत्तर बन चुका सी उ जिन्दा हो के वी पल पल मर रही सी बस बस बंद कर अपना पाशन अते सुन मेरी कुझ से लियां आ रही हन अते पलीज ओना दे सामने कोई नमा नाटक ना करना मा दी गल पूरी होने तो पहला ही संगीता बोल पैंदी है बेचारी मा चुप चाप उत्थे तो चली जान दी है अते ची अडूल्या के टुट्टी होई पलेट नू साफ कर दी है अते जो खाना खिलर्या होया सी उसनू अलग तो चुक के रसोई विच साइड विच रख दिन संगीता दी सहलिया दे लई नाश्ता बणाऊं लग दी हैं सुन बुड़ी नाश्ते विच समोसे हरी मिर्च दी चटनी अते कुज चीपस त्यार कर देना अते हां सुन ओ लोक दुपहर दा खाना इथे ही खान गे ता दुपहर दे खाने विच मत्र पनीर अते चावल बणा देना संगीता रसोई विच आउंदे होए अपनी फर्माईश सुनांदी है पर नू पर वर क्या मैंनू अज कोई बहाना नहीं चाहिदा बस अध्यकंटे दे अंदर नाश्ता त्यार होना चाहिदा उन लोक कदी वी पहुंचने वाले होनगे जदी अचानक दरवाज्य दी बैल बजदी है थेए हुन मेरा मुझ की क्यूं देख रही हो जाके दरवाज्य खोलो खोलो ना संगीता चीकदी होए बोल दी है आ जान दी हां बोल दे होए मा दरवाज्य खोलन चली जान दी है अरे काकी किमे हो दरवज्या खुल दे ही उन्ना विच्च तो एक संगीता दी दोस्त रीना मा दे गले लगदे होए पुछ दी है मैं ठीक हाँ बेटा तू किमे है पिछे हट दे होए मा बोल दी है बिल्कुल मस्त काकी अज बहुत दिना बाद तो अड़े हाथ दा बणया खाणा खाणे दा सुब अग्य मिले है सन्नू मा इक टक नाल रीना नू देखन लगदी हन अते उन्ना दा दिल करदा है कि कसके ओ रीना नू फिर तो गलेन लगा लेन अते अपनी सारी गल्ला सारे दुख रीना नू दास देन दे पर संगीता दे डर तो पिछे हट जांदी हन अते रीना दी किसी वी गल्ल दा बिना जवाब दिते उत्थे तो निकल जांदी हन क्या यार तू वी ना नोकर दे गले लग जांदी है उस दे कपड़े देखे है तू किन्दे गंदे हन मैंनू ता देख के ही उल्टी आ रही है आते उस दे शरीर तो इन्दी गंदी बदबू आ रही सी छी संगीता दी दूसरी दोस्त नेहा नकनू इस तरह ठक दे होये बोल दी है मननो जिवे कोई अस्यहेनी दुर्गंद आ रही हो कोई गल नहीं नहीं इस गल दा जवाब तेलनू जुरूर मिलेगा पर सही समय पर हुने नहीं रीना मन नहीं मन बोल दी है अरे वा तुसी लोक आ गई अते उत्थे क्या कर रही हो अंदर आओ संगीता रसोई तो बाहर अंदे होये कहल दी है ऐस्ता संगीता थोड़ा होली तूर तेरे बच्चे पर असर पै सकदा है रीना संगीता नू कहल दी है लेहा उक क्या कहावत है हा याद आया बंदर क्या जाने अद्रक दा स्वाद संगीता दंद पीजदी होये रीना नू टोंट मार दी है दर असल रीना दे व्यादे लगपग आठ साल हो चुके सी पर रीना हुने तक मा नहीं बन पाई सी जिस कारण उसनू यह सब चेलने नू मिल रहा सी अरे तू इत्थे क्या कर रही है दिखाई नहीं दिल्दा क्या महमान आये हन चा पड़ी लियाओ जाके संगीता चीक दे होये मा नू कहन दी है यार अजकल दे इही नोकर चकर वी ना जरा जिहा प्यार ना दे दो की सिर पर चड़ जान दे हन नहा संगीता नू पढ़का उंदे होये कहन दी है मा लड़ दे हत तो पानी दी ट्रे नीचे गिर जान दी है अते सारे गलास तुट जान दे हन रीना मा नू गिरने तो किसी तरा संबाल लें दी है यी क्या किता तुसी तो हननू पता भी है यी किन्ना महंगा सी संगीता मा पर चीक दे होये कहन दी है क्या यार संगीता तेननू दिखा पोली है इस दा ता हर रोज दा एही नाटक है अते तूं खड़े खड़े मेरा मुझ क्या देख रही है जल्दी ना लही कांच साफ करो अते सदे लई समोसे लेके आओ संगीता मा नू चिड का लगाउंदे होए कहंदी है हा नू हुने ले आउंदी हा बोल दे होए मार सोई दी तरफ चली जान्दी है अते गरम गरम समोसे लेके आउंदी हन सभी दे लई पलेट विच समोसा अते चटनी प्रोस दिन्दी हन वारी वारी नाल सभी दे हत विच दे दिन्दी हन इवे ही इक दे बाद एक नमे नमे पकवान दी फरमाईश उ कर दे जान्दी हन बेचारी मा सबी दी फरमाईश नू पूरा करदी जान्दी है पहला नास्ता फिर चाहा फिर खाना फिर जूस फिर चाह फिर कुझ फिर कुझ इवें ही करदे करदे देर शाम हो जान्दी है अच्छा सुन हुन ना रोहित दे आउने दा वक्त हो गया है ता हुन तुसी सब जाओ ठीक है ठीक है यार असी सब जा रहे हैं पर अगली पार्टी कद दोगी ये तादस दो नेहा अपने सथान तो उठदे होए कहंदी है अगले संड़े पक्क ना हाँ हाँ इक दाम पक्क हुण सारी सहेलियां परत अते राम दी तरा गले नाळल लिप्ट जांदी हैं पले ही उना विच परत अते शिरिराम दे जिलना प्यार ना हो पर दिखावे करने विच क्या जान्दा है हुण उना दा मेल मिलाप खतम हुंदा है इक दुसरे नू बाय कर दे हन अते सारे अपने कर दे लई निकल जान दे हन इद्धर संगीता दे शेथानी खोपडी विच कोई खतरनाक चाल चाल रही हुंदी है उकड़ी दी तरफ देख दी है अते जल्दी नाल दोड केर सोई दी तरफ जन्दी है अरे माजी अज दे लई सोरी अज तो अनू कुझ जादा ही बोल दिता मैं माफ करना माजी वैसे तुसी बहुत ठक गई होगी ना जाओ जाके तुसी अराम करो अक्खा विच चुठे हंजू लई संगीता कहन्दी है पर नू बहुत सारा काम पेया होया है इस अब पहला खतम कर लेंदी हां फिर अराम ता हुंदा ही रहेगा वैसे वी रोहित दे अउने दा टाइम हो रहा है उस दे लई खाना वी बनाउना है ना मा संगीता दी गल नू कट दे होए कहन्दी है अरे नहीं तुसी जाके अराम करो हुणे उना दे अउने वीच टाइम है तुसी जाओ अराम करो मा दाहत फड़्दे होए संगीता कहन्दी है बेचारी मा संगीता दे डार नल अराम करन अपने कमरे वीच चली ता जान्दी हन पर अराम नहीं कर पाउंदी हन उना दे दिमाग वीच एक ही प्रशन कुमदा है की आखिर आज इनना प्यार उसनू किवे उना पर आया कुझ ही देर बाद बाहर तो रोने दी अवाज आउंदी है मा छड़ी दे सहारे लड़ खडाउंदे होए बाहर निकल दी है ता देख दी है रोहित गुस्से नाल अगब भूला हो के तेजी नाल हुना दी तरफ वद्ध रिहा हुंदा है रोहित नू गुस्से विच देख दे ही मा समझ गई जरूर संगीता ने कोई नवी चाल चाल दिती है अते अज ता इही गुस्सा मेरे पर ही फुटने वाला है इसोच के मा होली होली अपने कदमा नू पिछे मोड ले दी है मा ही तुसी क्या किता तो अनू पता है ना समझीता मा बनने वाली है फिर वी रोहित चीक दे होए मा दी तरफ तेजी नाल वद्धा है पर पुत होया क्या डर दे होए मा बोल दी है रोहित तेजी नाल मा दी तरफ वद्धा है रोहित नू गुस्षे विच अपनी तरफ वद्धे देख मा डर जान्दी है अते अपने कदमा नू पिछे मोड ले दी है अचानक उनादा पैर किसी सक्त चीज नाल टकराउंदा है अते ओ पिछे गिर जान्दी हन पर ना ता थोड़ा वी तरस रोहित नू आउंदा है अते ना ही संगीता नू वैसे वी संगीता ता पत्थर दिल दी सी उसनू कदी किसी पर तरस नहीं आउंदा सी रोहित ते जी नाल अग्ये वादा है अते चीकदा होया बोलदा है बात और नू जरा वी शरम नहीं आउंदी तो अनू पता है ना संगीता प्रेगनेट है फिर वी तुसी उस तो कम करा रही हो तो अनू असी का रविच्च रख्या ही क्यूं है ताकि तुसी संगीता दा थोड़ा त्यान रखो पर नहीं तो अड्डे तो उवी नहीं हुंदा अरे संगीता ता संगीता दा नहीं ता मेरे बच्चे दे बारे विच्च सोचो मा इक सा पर ही बिना कुझ सोचे समझे रोहित बोल दिल्दा है पर पुत मैं कीता क्या है क्या कीता है अरे मा कुझ ता शरम कर लो बुड़ी हो गई हो कट तो कट इस उमर विच्च ता चूठ ना बोलो, मा इक टक नाल रोहित नू देख लग दी है, अते शायद उ समझ भी जान दी हन की इस अब कीता कराया संगीता दा है, पर हुण मा करे वी ता क्या करे, क्यूंकि रोहित ता मा दी गल सुन्दे तो रहा, हुण क्यूं चुप हो गई, तुसी जानना चाहुंदी हो न क्या होया, ता देखो संगीता नू अग्गेले अंदे होए, रोहित कहलदा है, संगीता दे हत विच पटी लगी हुदी है, अते अख्खा विच मोटे मोटे बड़े बड़े हलजू पर, असलित विच चहरे दे पिछे लुकी खुशी, जीजदा कोई टिकाड़ा नहीं सी, आज तुसी मेरा पूरा गलास दा सेट तोड़े सी ना लोपुक तो हुण, मेरा वी नाम संगीता है, संगीता आते ही संगीता किसी नू नहीं छट दी, जद तक तो नू बृद अश्रम ना पिजवादा, उदो तक चैन लाड नहीं बैठने वाली मैं, संगीता मन ही मन सोच दी है, माफ करना बेटा मेरी बुड़ी हड्या विच थोड़ा दर्द हो रहा सी, इसलही मैं अराम करना आ गई, अरे वा तुसी अराम करना आ गई ता, क्या संगीता कम कर दी, जरा जिहा दर्द ही होया सी ना, शरीर तो प्रान ता नहीं निकल रहे सी, याद रखना मा, जे कर तुसी दुबारा ऐसी कोई गलती किती ना, ता मेरे तो बुरा कोई नहीं होवेगा, बोल दे होए रोहित, संगीता दा हत फड़दा है, अते कमरे तो बाहर आ जलदा है, अज संगीता दा दिल काफी खुश सी, अते हो वी क्यों ना, संगीता अपना बदला जो लई सी, बस थोड़े जहे मगरमच दे हलजू वहाने पए, चूट मूठ दी पट्टी लगाणी पए, अते नमक मिर्च लगा के लाटक करना पेया, बस उनले वीची ही रोहित दा दिल पिंगल गया, संगीता दे लई, बिना कुझ सोचे समझे, इलना कुझ रोहित ले, अपनी सुना दिता, हद है यार, पता नहीं माता राली ले वी, क्या लिख्या सी, बिचारी मा दी किस्मत विच, इक ता मा पागल है, पर तू ता समझदर हो ना संगीता, फिर वी इलनी बड़ी गलती किवे कर सकती है तू, उन मैं क्या किता, जेकर मा तेलनू कम करने नू बोली, वी ता तू तेलनू नहीं करना चाहिदा सी, मैं आग के कार दिल्दा, आज जेकर साड़े बच्चे नू कुझ हो जान्दा, ता इवे किवे हो जान्दा कुझ, वैसे भी मा साड़े तो वड़ी है, साड़ी बजुर्ग है, ता साननू ता उना दी गल, मलड़ी होवेगी न इसलई मेरी जान मैं तेरे लाड इलना प्यार करदा है, सुनो हुण जेकर मा कोई काम करने नू बोलेता, तू ना करना, मैं आके कर दूँगा, नहीं मा कर लेगी ठीक है, हाँ ठीक है, मैंनू बहुत जोर लाड पुख लगी है, खाना लगा दो, मैं हात मूतो के अव्दा ह पर मैं क्या होया बोलो, संगीता हात अग्ये कर दे होये दिखाऊंदी है, मेरे हात विच्चता पट्टी लगी है, नहीं ता मैं जुरूर तो हन्नू अपने हता नाल खिलाऊंदी, कोई गल नहीं मा है ना, उना नू बोलो खाना लगा देनगी, पर मा ता कुछ नहीं बोले घी मा, तू जाके बोल ओना नू ठीक है जान दी हां, रोहित अपने बातरूम दी तरफ निकल जान दा है, ता संगीता मा दे कमरे दी तरफ वाद्दी है, संगीता मन ही मन काफी खुश हुंदी है, ओ मुस्करांदे होये होली नाल बड़ बड़ांदी है, पागल इंसान हाँ हाँ हाँ, चलो अजदा तां ड्रामा पूरा होया, उन कल दे लए कुछ नमा सोचना होवेगा, पर मेरे किसी वी कोई नाटक दा असर तां इस बुढड़ी पर पैंदा ही लए, जाने किस मिट्टी नाड़ बड़ी है, चलो कोई ना मैं भी कट लही हां इस बुड़ी नू कर तो बाहर कड के ही मननूगी सगीता अपड़े हाथ पर लग्ये सोस नू चक दे होए कहल दी है इई बुड़ी खाड़ा लगा दे आके बहुत बुख लगी है सगीता मा दे कमरे दे द्रवाज्ये पर तो बोल दी है नू मेरे तो उठ्या नहीं जावेगा अच्छा लगदा अजदा इल्ला नाटक काफी नहीं सी रुको हुने रोहित नू बलाव दी हां नहीं नू जाले दे मैं आउंदी हां सगीता उंगली दिखांदे होए कहंदी है मा दे शरीर विच काफी दर्द हो रहा सी उन विच इल्ली हिम्मत नहीं सी की उचल के अपने कमरे तो वी बाहर आउन फिर वी उच किसी तरह हिम्मत करके आउन्दी हन आते रसोई विच जा के खान प्रोस्ने दे लई चावल दा पतिला चुक दी हन पतिला काफी हलका प्रतीत होंदा है मा पतिले नू लीचे रख दी है आते उस पर रखी थाली नू जद हटाऊंदी है ता पता चलदा है पतिला बिल्कुल खाली है फिर मा कडाही विच देख दी है ता उस विच्च वी सबजी नहीं हुन्दी अते नाही दाल हुन्दी है अते नाही रोटी ही सब देख मा काफी हिरान हो जान्दी है की खाना कित्थे गया अते जद मा बाहर खिड की तोचा अकदी है ता पता चल्दा है सारा खाणा नीचे जमील पर सुट्या होया है मा दी अक्खा विच हन जू आ जाल्दे हन उ रो पेल्दी हन फिर अचानक होणा नू याद आउंदा है फ्रिज विच कुझ हरी सब्जिया रखी हन उ बड़ा दिल्दी हा जल्दी नर अते जिवे ही मा फ्रिज खोल्दी है ता पता चल्दा है फ्रिज विच विच कोई सब्जी नहीं है मा सब कुझ समझ जल्दी है कि इस अब संगीता दा किता तरह है मा उत्ते ही जमीन पर बैठ जल दी है अते रोन लग दी है उना दी अख्खा विच साफ साफ दर्द दिख रहा सी अज मा बहुत ज्यादा दुखी सी क्यूंकि अज सगीता दानाटक कुछ ज्यादा ही बड़ा हो गया सी तुसी किते चले गए मैंनू छट के मैंनू भी अपने लाल ले गए हुल दे मेरा दर्द तो अनू नहीं दिखदा क्या बुला लो मैंनू अपने कोड हुन मैं होर नहीं जीना चाहुल दी मेरा मन इस दुणिया तो हुन पर चुका है मा अपने पती जानी की रोहित दे पिता नू याद कर दे होए कहल दी है क्या यर्मा तो अनू खाना ले आउने विच इल्ली देर क्यों हो रही है लहीं देना खाना ता साफ साफ बोल दो ना फिर असी एक बार भी खाना नहीं मंगा गे तो हड़े तो रोहित बार खाने दे टेबल पर तो ही चीक के कहनदा है जाओ यार संगीता देख के आओ क्या होया है हाँ अल्दी हाँ देख के संगीता अपनी कुर्सी पर तो उठ दी है अते होली होली रसोई दी तरफ वदल लग दी है साड़ी दा एक किलारा उंगलिय नाल दबा के इवे लहरंदे होये जा रही है बन्लो जिवे चुडेल आ रही हो मतलब की नागिल दी चाल नाल चेहरे पर शेतानली मुस्कुराट दे नाल संगीता रसोई तक पहुँच दी है क्यों रे हुण केडा लवा नाट कर रही है बाहर जागे बोल दे खाणा लही पड़िया है अते बणावने दे लही वी कुझ लही है संगीता मा दे गल नू जोर नाल दबाउंदे होए कहंदी है, मा दर्द नाल चीक पैंदी है, पर मा दी चीक निकल दे ही संगीता उना दे मुह पर अपना हात रख दिन्दी है, जिस दे कारण ज्यादा दूर तक उना दी अवाज नहीं पहुंच पाउंदी, देख बुड़ी बाहर जाके बोल दे कर विच खाने नू कुझ नहीं है, नहीं ता मा नू तम का उन्दे होए संगीता कहंदी है, पर बेटा ऐसी हालत विच बाहर दा खाना नहीं खांदे, मा दर्दे होए कहंदी है, मैं तेरे तो तेरी राय नहीं मंगी, मंगी क्या बोल, मंगी पर बेटा नहीं ना तू अपनी राए अपने कोल रख जिन्ना मैं केहा है उन्ना ही जा के तू बोल रोहित नू मा अपनी जगा तो छड़ी दे सहारे उठ दी है अते लड़कडाउं दे होये रोहित दी तरफ वद्धी है बेटा कार विच्च कुझ भी नहीं है खाना बढ़ने दे लई नहीं है मतलब तूसी खाना नहीं खाया सी नहीं बेटा हू मैं बस मा बहुत होया तो हनू पता है न संगीता प्रेगनेट है उसनू वक्त पर खाना बहुत जिरूरी है पर तूसी चड़ो कुझ कहना ही बेकार है तो हनू बोल दे होये रोहित संगीता दा हत फड़दा है अ इसी होटल विच जान दे हन अते पार पेट मस्त खाना खान दे हन संगीता मन ही मन बहुत खुश होंदी है आखिर खुश वी क्यों ना हो आज मानू इड़ी चिड़का जो पई सी इही संगीता नू दे रूप विच राक्षच ही सी पगवान ही जाने उस मा दे दिल पर क्या गुजर रही होवेगी जिस मा ने अपने पुत नू इल्ली मेलत नाल पाल पोस के वड़ा गिता आज ओही पुत उस मा दी अख्खा दे हन्जुदा कारण बणया है अरे एहजा क्या पतनी दा प्यार जो मा नू ही पुला दे पगवान जाने किस दर्द तो उहु मा गुजर रही होवेगी रोहित संगीता दी पेट पूजा खतम होई मतलब खाना खाके ओहु लोक कारदे लई निकल दे हन्जुदी रोहित केंदा है सुनो हा बोलो उना दी तो बेत खराब नहीं होवेगी क्या पर यार जो मन विच आए ओही करो तुसी मिलू उस नाल क्या वैसे वी तुसी मेरी इक वी गल मन दे कि थे अच्छा मेरी मा माफ करो मिलू नहीं ले रहा कुछ चलो हुण ठीक है चलो रोहित संगीता कर दे लई निकल जान दे हन थोड़ी देर बाद कर पहुँच जान दे हन रोहित दरवाज्य दी बे लव जान दा है पर इस बार वी दरवाज्य नहीं खुल दा है संगीता मा ठीकता होवेगी ना यार दरवाज्य ही नहीं खोल रही रोहित थोड़ा प्रमित हुंदे होए कहन दा है नहीं रोहित कुछ नहीं होया होवेगा लेट हो गया है ना सानू आउने वीच बस मा सो ही होवेगी होर क्या वैसे वी साढ़े कोल दूसरी चाबी ता है ही हाँ क्या हाँ फिर खोलो ना द्रवाज्जा जल्दी लाण में नू बहुत लीद आ रही है रोहित अपनी जेब जेब तो चाबी करदा है अते द्रवाज्जा खोल के अंदर जालदा है वा किते वी अंदाज कर दे होए सिद्धे अपने कमरे विच सोने दे लई चला जन्दा है उने तक रोहित अते नू कर नहीं आए किते कुछ होता नहीं गया उना नू हे मा रक्षा करना उना दी अचानक लीद तो जागदे ही मा होली नाल बुडबड़ांदी है अते अपने कमरे तो बाह निकल दी है ता देख दी है कर दा दरवज्जा खुला है कर दा दरवज्जा खुलिया देख मा बहुत डर जन्दी है उना नू लगदा है कि शायद कोई चोर आया है दरवज्जा खुलिया है इस दा मतलब किते कोई चोर था नहीं आया फिर रोहित अते नू नहीं रोहित आया हुंदा ता मेरे नाल मिलन जरूर आुंदा क्या करां सोच दे होए मा रोहित दे कमरे दी तरफ वादी है दास कदम चलने पर रोहित दे कमरे तक पहुंच जान दी हन। कुथे पहुंच ले दे बाद पता चलना है कि रोहित दे नू सगीता कर आ चुके हन। बेचारी मा दे दिल नू तसली मिल दी है कि उना दे नू पूत सुरख्यत कर विच हन। पर इक गल दा दुख वी हुंदा है कि उना दा पूत कर आउने दे बाद वी उना नाल मिलन नहीं आया। दी कोशिश कर दी है पर ही कम वक्त लीद ही नहीं आ रही सी मा करवट पर करवट बदल रही सी पर इहीं लीद दा कोई अता पता नहीं शायद उमर दे कारल जा फिर कुछ देर बाद पल्चिया दे चहकले दी अवाज आउन्दी है। सगीता अगड़ाई लेंदे होए अपने कमरे तो बाहर आउन्दी है। अरे इही क्या आज इही बुड़ी किते दिख लही रही सगीता अबासी लेंदे होए कहन दी है शायद रसोई विच्च होवेगी चल के देख दी हां पर इही बुड़ी ता पहला पूजा कर दी सी अगर बत्ती दी ता कोई खशबू नहीं आ रही है। उस दे कमरे विच्च ही जाके देख दी हां होली नाल बुड़ बुड़ांदे होए संगीता मा दे कमरे दी तरफ वादी है संगीता होली नाल कमरे दा दरवाज्या खोल दी है अते अंदर चाक दी है अरे वा इही बुड़ी ता हुने तक सो रही है चल बेटा संगीता रसोई दी तरफ वाद्दी है रसोई विच जाके सब तो पहला वू पूरी रसोई विच चारो तरफ कच्रा फिलांदी है अते फिर कुझ आटा अपने चेहरे पर लगा लेंदी है थोड़ा थोड़े वाला नूँ खिलार लेंदी है मन्नो एक चुडेल दा रूप खुद आउने दा इंतजार कर दी है जिवे ही संगीता नूँ पता चलदा है कि रोहित आ रहा है वैसे ही संगीता कम कर लग जान्दी है पर नीद विच होने दे कारण रोहित दात्यान संगीता पर नहीं जान्दा है संगीता घुस से विच चाडू नू सुट दिल्दी है फिर रो रोहित हैराली लाल पुछदा है क्या करा काम ही इल्ला है काम ही इल्ला है मतलब मा कित्थे है देखो रोहित तुसी मा नू पलीज कुछ ना कहना उना ले में नू कुछ नहीं कहा है पलीज रोहित मा है कित्थे ही दास तू मा अपने कमरे विच सो रही है क्या इल्ली देर तक ता क्या होया रोहित, बुड़ी है ठक गई होडगी, ना सोड़े दो उनानू, वैसे वी मैं ता इस कर दी, नोकराली हां ही, कर दूंगी सारे कम, अरे नहीं संगीता कैसी गल कर रही हो, तू मेरी जान है, अते तू इक वी कम नहीं करेगी बस, परवर कुछ नहीं, तू बैठ मैं मानू बला केले हुदा हां, जी जैसा तूसी ठीक समझो, रोहित अपनी मा दे कमरे दी तरफ वाद्दा है, होली नाल, रोहित कमरे दा दरवज्या खोल्दा है, अते अपनी मा दे बिस्त्रे दी तरफ वाद्दा है, बाहुडे तक तूसी सो रही हो, रोहित दी आवाज सुन मा चोक जल्दी है अतिर हडबडा के उठ दी हन बेटा ओ रात देर लाल सोई सी ला ता अख लही खुली देर लाल क्यूं मा असी लोग आये सी उदो ता तुसी सो रही सी बेटा पुखे पेट लीद लही अल्दी पुखे पेट मतलब कुछ नहीं बेटा तू चल मैं बस पंज मिल्ट विच आके लास्ता बना दिल्दी है जी मा बोल दे हुए रोहित कमरे तो बाहर चला जल्दा है बेचारी मा जल्दी लाल हात मूत उन्दी है अते लास्ता बना उन्दी है फिर मा नू यादा उन्दा है कि कर विच ता खाना बना उन्दे दे लई कुछ है ही न नहीं फिर वी मारसोई विच जाके फरीच लूँ खोल दी है ता पिछले दिन वाली हरी सबजी फल दुद सारी चिज्जा वैसी दी वैसी पई मिल दी हन फिर मा अट्टे दा डबा खोल दी है ता ओ वी पूरा दा पूरा परेया मिल दा है चावल वी वैसे ही डबे विच परे होए सी बाहराली विच पै जल दी है की सारी चिज्जा रातो रात की वे आ गई क्यूंकि कल रात सारे डबे खाली सी फिर ऐसा क्या जद्दू होया जो सारे डबे पर गए मा इक पल दे लई सोच दी है कि क्यू ना सगीता तो ही पुछ लवा सोच दे होए अपड़े कदम नू अग्येवदा उन्दी हन फिर अचानक मा नू याद आ जल्दा है कि पगवार लेक कैसी नू उना नू दित्ती है इसोच के मा दूसरे ही पल अपड़े कदमा नू पिछे बोड लेल्दी है अते अपड़े कमा विच लग जल्दी है जल्दी लाल नास्ता बना के मा बहा टेबल पर सजा दिल्दी है रोहित ना तो के अपड़े कमरे तो अल्दा है अते नास्ते पर तुट जल्दा है गीता नू चेलने नू त्यार हो जान्दी है। हर रोज संगीता दे लवे लवे लखरे शायद ही कोई चेल पावे। पर मा सब कुझ चुपचाप सहन कर रही सी। समय अपनी चाल लाल चाल रहा सी। होली होली वक्त बीत दा गया। पर मा दी हालत विच कोई सुधार नहीं आ दिल प्रती दिल संगीता दे लखरे आते उस दा ड्रामा होर वी वादा गया। हुण समय आ गया सी बच्चे दे आउने दा संगीता दा नौवा महिला चल रहा सी। बेटा हुणे समय बहुत समल के रहने दा है। ता ज्यादा पोडिया ना चड़या कर बच्चे पर असर प दी था कट तो कट मेरे बच्चे दे लई बुरा था ना बोल संगीता दंद पीजदे होए कहली है। पर बेटा मैं था क्या मैं था संगीता सोच दी है यह बढ़ी था मेरे लई सिर दर्द हो गई है। मैं इस बढ़ी दा पर छामा भी अपने बच्चे पर नहीं पैल संगीता दंद पीजदे होए कहली है। ए बुढ़ी जेकर चंगर नहीं बोल सकती था कट तो कट मेरे बच्चे दे लई बुरा था ना बोल पर बेटा मैं था क्या मैं था मेरे सिर विच दर्द हो रहा है। में लू कड़क अद्रक वाली चाहा लिया के दे अते लाल चटप पकोडे दे लाल मिर्च दी चटली वी आड़र दिल्दे होए संगीता अपने कमरे विच चली जान दी है। मा चुप चाप संगीता दी गल सुन लेल दी है। अते संगीता दी किसी गल दा बिला जवाब दित्ते रसोई कार विच जाके महराली मतलब संगीता दी पूरी करने विच्च जुट जान दी हन कुछ ही देर बाद संगीता दे चीक्णे दी अवाज आ उन दी है मां जल्दी लाण संगीता दे कमने दी तरफ वादी है जल्दी जाने दे कारण मां दे पैरा विच्च मोच भी आ जान पर सगीता दे दर्दनू सुनके मा अपने दर्दनू अल्देखा कर दिन्दी है क्या होया बेटा तुसी ठीक हो ना मा सगीता तो पुछ दी है उँ मिलनू ड्रावने सपने आ रहे सी सगीता डर नाल कम दे होये बोली साच बोला आज सगीता पिगी बिल्ली लग रहे सी हाँ ह जो कदी सब पर चीक दी रहंदी सी अज उडर लाण कम रही सी वैसे लजारा था बहुत ही शानदर सी संगीता डरी होई बड़ी प्यारी लग रही सी मा तेजी लाण संगीता दी तरफ वादी है अते उसनू अपले सिले लाण लगा लेल दी है अते संगीता दे वाला नू सहल लग दी हल ना बच्चे ना इवे लही डर दे देखो कोई नहीं है बच्चे मा कहल दी है सच बोला जेकर मैं उस मा दी जगा पर हुदी ना उस नो बोल दी क्यों महाराली मजा आ रहा है पगवाल करे तेरे सुपने वाला पूत जा चुडेल जो वी सी उ आये अते तेलू चु लेन पर मा कदी नराज नहीं हुंदी खुद मर जावेगी पर बच्चे नू दर्द विच नहीं देख सक दी ओ कहन दे है ना मा ता मा हुंदी है संगीता मा दे गले नाल लग के बहुत रोंदी है अज पहली बार संगीता मा दे गले लगी सी अते उना नू प्यार नाल मा के सी नहीं मा कोई आया सी शायद मेरे कमरे विच संगीता डर दे होए कहन दी है नहीं बेटा कोई नहीं सी ले तू पाणी पी ले तू बोल दे होए मा पाणी दा गिलास संगीता दी तरफ वदाउंदी है संगीता पाणी दे गिलास नो कसके फड़ दी है अते 21 साँ पर पाणी पी लेंदी है बेटा हुण तुसी सो जाओ मैं बाकी दे कम खतम करके आउंदी है नहीं मा तुसी मिन्नू छट के किते ना जाओ पलीज संगीता मा दा हत फड़ दे होए कहनदी है पर बेटा करदा कम वी ता करना है न ठीक है पर मैं वी तो अड़े नाल नीचे चलूँगी बेटा तुसी जाके क्या करोगी तुसी इत्थे अराम करो नहीं मा मैं हाल विच बैठूँगी पर तो अड़े कोल ही रहूँगी बस अच्छा ठीक है चल बोल दे होए मा संगीता नूँ हाल विच ले आउंदी है हन अते उत्थे ही एक सोफे पर बिठा दिन्दी हन संगीता हुने वी काफी डरी हुंदी है इद्धर मा नूँ अलग चिंता सता रही हुंदी है मा संगीता नू हाल विच बिठा के अपने कमा विच लग जान्दी है इद्धर संगीता अपने डार नू कट करने दे लई टीवी चालू कर दी है ओ मा नहीं उफ संगीता दे करहाने दी अवाज आंदी है मा रसोई विच रुट्टी बना रही है जिमें ही संगीता दी अवाज मा दे करना विच पैंदी है मा दोड के संगीता दे कोल जान दी है क्या होया बेटा मा संगीता दे सिर पर हत फेर दे होये पुछ दी है मा आप बचा लो मा बहुत दर्द हो रहा है संगीता दर्द नालच टपटा रही हुं दी है संगीता दा नुवा महिना चल रहा सी शायद उस दी डिल्वरी दा समें हो चला सी जिस कारण संगीता दर्दनाल चटपटा रही सी बेटा लंबी लंबी साल है तूं मैं हुने रोहित नू बलाऊंदी हां बोल दे होए मा टेबल पर रखे फोन दी तरफ वादी है मा रोहित दा नंबर मिलाऊंदी है उद्दर रोहित दे मबाईल पर कंटी वज़दी है मैंनू पता है इही मा ही होवेगी हमेशा बिना मतलब फोन करके मेरा दिमाग खांदी रहंदी है बड़ बडाऊंदे होए रोहित मुबाईल नो साइड विच रख अंदेखा कर दिन्दा है पलीज बेटा फोन चुक बहुत जुरूरी है बेटा फोन चुक बेटा परिशान मा दुबारा फोन कर दी है पर फिर रोहित फोन नहीं चुक दा है फिर तीसरी बार फोन कर दी हन पर रोहित फोन नहीं चुक दा क्या हो गया रोहित फोन क्यूं नहीं चुक रहा सब ठीकता है न एक बार होर कर के देख दी है बड़ बडाँदे होए मा फिर तो फोन कर दी है इ मावी ना छोटी छोटी गल पर बार बार फोन करके परिशान करदी रहन दी है क्यू नहीं समझ दी मैं दफ्तर वीच बीजी रहन दा हां बडबडांदे होए रोहित फोन चुकदा है क्या है मा क्यू बार बार काल कर रही हो बेटा हूँ संगीता क्या संगीता संगीता तो अन्नु संगीता दे इलावा कुछ मिलदा है जा नहीं पर बेटा कुछ नहीं सुनना मैंनू फोन रखो तुसी अते हां दुबारा काल ना करना तुसी समझ दी क्यों नहीं, जेकर मैं फोन नहीं चुक्या था, इस दा मतलब मैं किसी जरूरी काम विच्च फस्या हाँ, होन जेकर तुसी एक वी काल कीती ना ता चंगा नहीं होएगा, होन रखो फोन, मा पर चीक दे होए, रोहित फोन रख दिन्दा है, रोहित दी गल सुन मा दी अख्खा विच्च हंजू आ जान दे हन, इद्धर संगीता नू होर वी जादा दर्द हुंदा है, मा दे समझ विच्च वी कुझ नहीं आउंदा है, जदी मा नू याद आउंदा है कि संगीता दी एक दोस्त रीना, जो मा नल लुक अक्सर लुक मिलन आया कर दी सी, मा रीना नू फोन कर लगाउंदी है, पहली बार विच्च ता रीना भी फोन नहीं चुक दी, मा दुबारा कर दी है, हाँ काकी कैसी हो तुसी, रीना फोन चुक दे ही कहन दी है, रीना बेटा तू जल्दी नाल इत्थे मेरे कर आजा, क्या होया, सब ठी ठीक ता है न, हाँ बेटा सब ठीक है, पर संगीता दे बच्चे आउने दा समय हो गया है, ओ दर्दनाल तडफ रही है, वा बेबी आ रहा है, काकी तुसी बिलकुल टेंशन ना लओ, मैं हुने गड़ी लेके आउन दी हाँ, हाँ बेटा जल्दी आ, संगीता दी इही हालत देखी नहीं जा रही, बस काकी पाल्ज मिन्ट विच पहुंच रही हां, बोल दे होए रीना फोन रख दी है, अते संगीता दे कर दे लई, निकल जान दी है, वैसे ता संगीता दे दोस्त बहुत सी, जो अक्सर संगीता दे इत्थे पार्टी करण आया कर दे सी, पर सभी द दोस्त हाथी दे दंद दी तरह सी, मतलब सिरफ दिखावे दे लई, इक रीना ही सी, जो समय पर हमेशा कम अउन दी सी, अते संगीता दे कर दे कोल दी ही सी, रीना पल्दरा मिट विच संगीता दे इत्थे पहुंच जान दी है, मा दे रीना दोमे मिलके संगीता नू गड़ विच बिठाउं दे हर, वैसे ता मा दी खुद ऐसी हालत सी, की हो खुद नू सही ना ले एक जगा तो दूसरी जगा ना ले जा पाई, पर कहन दे है ना मा दी ममता अलग ही अलग हुंदी है, मा अपनी जाल दे के वी अपने बच्चे दी रख्या कर दी है, खुंस गीता हो होश्पिटल दे लई निकल जान्दी है, रस्ता थोड़ा लंबासी, होश्पिटल पहुंच ले विच एक कल्टा लग जान्दा है, उदो तक संगीता दा दरद होर वी जादा वाद जान्दा है, होश्पिटल पहुंच दे ही रिना फुर्ती नाल गड़ी तो नीचे उतर अते अंदर गल कर संगीता नू अंदर ले जान दी है। वैसे वी तुसी बहुत पज़ दोड कर लई। हुण कुछ देर अराम ही कर लो। बेटा हुण अराम ता जदी मिलेगा जद मैं अपनी पोती दा प्यारा जिहा चेहरा दिखूंगी। अते पाणी लेन जान दी है। मेरा पेट कद तो खाना मांग रहा सी। पर जिवे ही मैं पाणी ले उड़ गई। मेरे पेट विच चुहे अते बिल के युद्ध करना शुरू कर दिते। अते फिर मेरी नजरा इस कचोरी पर जा अठकी। ता बै क्या कर दी। अच्छा ठीक है हुड खाल है। तुसी वी खाओ रुको बै अपने हत्ता लाल खिलांदी है। बोलदे हुए रीना बादे बूँ विच पहला लिवाला पलदी है। रीना दा प्यार देख मादी अख्छा बार आउंदी है। उह रीना नू गले नाल लगा के जी पर के आशिरवाद दिन दी है। कुजी ही देर बाद डाक्टर सहाब बहार आउंदे हन। माँ हडबडाउंदे होए उठदी है। मुबारक हो अम्मा पोता होया है। डाक्टर सहाब वदाई दिन दे होए कहन दे हन। मादी अख्छा विच खुशी दी लहर दोड पेंदी है। अरे वा काक्टी तुसी ता दादी बन गई अते मैं तू पूआ पगली। रीना दे बोलने तो पहला ही माँ बोल दिन दी है। उन सारी खुशियां बाहर ही मनावगे जा बच्चे नू आशिरवाद वी दोगे अम्मा। डाक्टर सहाब कहन दे हन। हाँ बेटा बोल दे होए मा अंदर जान लग दी है। काक्की एक मिन्ट तुसी रोहित नू दस्या। रीना दवारा पुछे गए परशन पर मा कुझ नहीं बोल दी है। क्या होया काकी दस्सो ना। रीना दे दुबारा पुछने पर मा सारी गल दास दिन दी है। क्या गल कर रही हो तुसी काकी रोहित ने ऐसा कीता मैं हुने रोहित नाल गल कर दी है। नहीं बेटा रहने दो कोई गल नहीं। मैंनू ता आदत हो गई है हुन। बोल दे ही मा उदास हो जान दी है। रीना अपने बैग तो मोबाईल निकाल दी है अते चाटनाल रोहित नू काल कर दी है। रीना दा फोन एक क्यू काल कर रही है। जुरूर कोई बकवास करेगी। पर क्या करा फोन नहीं चुक्या था बार बार करेगी। बड़ बड़ांदे होए रोहित फोन चुकदा है, हैलो कित्थे हो तुसी, दफ्तर वीच क्यों क्या होया, रोहित बड़े अजीब इलसाल हो यार तुसी, काकी इल्ली, क्या बाबा लगा रख्या है, हा नहीं चुक्या सी, मैं फोन उना दा, यार फालतू वीच मेरा दिमाग खंदी रहन्दी है, हमेशा संगीता नू उल्टा सिद्धा सुनावंदे रहन्दी है, अरे उहु प्रेगनेट है, फिर वी मेरे जान्दे ही करदा सारा कम संगीता पर थोप दिन्दी हन, रीना दी गल पूरी होने तो पहला ही रोहित बोल पैंदा है, चुप रहो रोहित, तेरी पतनी होस्पिटल वीच है, अते मा इस लई तेन्दू काल कर रही सी, ताकी इस समय तु संगीता दे नाल रहें, पर नहीं तू ता एक बार वी मा दी गल सूणी ही नहीं, बहुत खूब, क्या किया संगीता होस्पिटल वीच है, क्या होया है उसनू, बेटा होया है, बोल दे हुए रीना फोन रख दिन्दिंदी है क्या बोल्या उस ने बारेना toh पुछ दिंदी ने, क्या बोलेगा आ रहा है होर क्या, चलो बेटा फिर ता ठीक है, मा कहंदी है, उदो तक क्यों ना आसी बच्चे नाल मिल आईए रीना उतसुकता नाल कहन दी है हाँ बेटा चलो बोल दे होए रीना आते मा अंदर जान दी हन संगीता हुणे ब्योश हुंदी है आते सामने दे ही पालणे वीच बच्चा चूल रहा हुंदा है बच्चे नू देखके मा दा दिल खुशी नाल चूम उठदा है मा बच्चे नू गोद लेने दी लालसा वीच तेजी नाल अग्ये वाद दी है चिवे ही मा बच्चे नू गोद लेने दे लई हाथ पलने वीच दिल दी है उदो तक रोहित आ जान दा है अते चाट नाल बच्चे नू गोद वीच चुक लेंदा है मा इक टक नाल रोहित नू देखन लग दी है क्या रोहित मा बच्चे नू गोद ले रही सी ना फिर तू इवे अचानक तो बच्चे नू क्यों चुक लेया रीना रोहित तो पुछ दी है बच्चा मेरा है ता सब तो पहला गोद वी ता मैं ही लवागा ना अते वैसे वी मा दे हत गंदे हल मेरे बच्चे नूँ कोई infection हो गया ता रोहित कैसी गल कर रहे हो तुसी शरब नहीं आउंदी मा है उ तेरी बच्चा रोहित दी गोद विच शूशू कर दिल्दा है सही होया बोल दे होये रीना बच्चे नूँ अपणी गोद विच लेड़े दे लई अपना हत अग्येवदां दी है रुको रोहित बच्चे नूँ तुसी इद्धर दो रीना दे हत विच ला देना होश आउंदे ही सगीता कहन दी है इवे क्यों ब रीला नू कहल दी है हां तेरा व्या होए अठ साल हो गए पर तेल नू हुणे तक इक वी बच्चा नहीं होया तू मेरे बच्चे तो दूर ही रहे रीला सगीता दी गल सुन रोल लग दी है अते उत्थे तो दोड़दे होए पज जल दी है इदर मा दा दिल अलग छली हो रहा सी बादी अख़्ा तो हल्जू आवला बंद ही नहीं हुल दे अज मा दे दिलनू सब तो ज्यादा चोट पहुंची सी जिस बच्चे दे इलतजार विच बास गीता नू इल्ला सहल दे आई सी अज उस उस बच्चे नू बाच्छू तक नहीं सक दी सी अज मा सच्चे दिल साल पगवाल नू अपड़ी बोत दीप राथना कर दी है इद्धर संगीता अते रोहित अलग ही तुन विच मस्त हुंदे हन उ बच्चे दे नाल इनना मस्त हो जान्दे हन की ना ता हुना नू अपणी मा दा दर्द दिखाई दिन्दा है अते ना ही रीना दे हन्जू खड़ी गड़ी विच जा बैठ जान्दी है मा वी पिछे पिछे जान्दी है जिवें ही मा गड़ी विच बैठने नू हुंदी रोहित अना नू रोक दिन्दा है मा तुसी पलीज आटो तो आ जाना असी तो अन्नू अपने नाल गड़ी विच नहीं ले जा सकते हां सोरी बोल्दे होए रोहित गड़ी लेके अग्ये वद जान्दा है, मा दे दिलनू चोटता लग्गी ही सी, पर ना जाने क्यों हुने वी उना दे चहरे पर मुस्कुराहट सी, शायद पोता आउने दी खुशी सी, मा उत्थे ही होस्पिटल तो इक आटो लेंदी हन, अते कर दे लई निकल जान्दी हन, पगवान जाने मा दे दिल विचिक इन्नी मम्ता क्यों पर हुन्दी है, जो अपने बच्चे दी बड़ी तो बड़ी, गल्ती नू हस के माफ कर दिन्दी है, पूत दे इनने दुख देने दे बाद वी मा नू इक वी शिकायत नहीं सी, इनना बड़ा दिल कि में, कुछ देर बाद मा कर पहुँच जान्दी है, कर दा दरवाज्या वैसे ही खुला हुन्दा है, मा कर दे अंदर आुंदी है, संगीता आते रोहित दोंए अपने कमरे व बच्चे दे नाल हुन्दे हन, मा बाहर तो ही बच्चे नू देख के आशिरवाद दे दिन्दी है, सदा सुखी रह बेटा, पगवान हमेशा तेन्नू खुश रखे, मैंनू माफ करना मैं मेरे बच्चे मैं तेन्नू छू तक नहीं सक दी, क्या करा बेटे बुड़ी हो मैं तेन्नू जेकर गोद विच चुक लेया ता तेन्नू केंदे केंदे मारोन लग दी है, अतेकर दे बाकी कमा विच लग जान्दी है, होली होली समय बीतदा है, अज बच्चे देकर आए पूरा एक महिना हो जन्दा है, पर हुने तक मा अपने पोते नू गोद तक नहीं लई सी, मा सुनो कल कर विच पूजा है, बच्चे दा नाम करन करना है, सारी त्यारी तुसी समय नाल कर देना, रोहित अपनी मा पर हुकम जमान्दे होए कहन्दा है, ठीक है बेटा तू चिंता ना कर सब हो जावेगा, मा मुस्करा के कह दिन्दी है, रोहित इद्दर सुनन जरा, संगीता अपने कमरे तो अवाज लगांदी है, संगीता दे अवाज लगांदे ही, रोहित दोड़ दे होए कमरे दी तरफ वद्दा है, हाँ बोलो क्या होया, कमरे दे अंदर परवेश कर दे होए रोहित कहन्दा है, क्या बोला मैं तेनू, मैं पुछ दी हाँ तो अन क्यूं बोल रही हां सब कुझ जनने दे बाद भी अनजान ना बनो रोहित बाबा होया क्या है दोस्सो ता सही तो अन्नू किन्नी वार बोली हां अपनी मानू बृद आश्रम छड़ाओ पर तुसी हो की मेरी इक गल नहीं सुन दे बृद आश्रम क्यूं क्या होया तो अड़ी मा बार बार मेरे बच्चे नू छूने दा बहाना लबदी रहंदी है कल नू जेकर कुझ मेरे बच्चे नू हो गया ना ता याद रखना रोहित मैं उसी समय ही कर छड़ के चली जाओंगी तू इन्नी चिंता क्यू कर दी है बस एक दिन दी गल है मतलब इही कि कल दी पूजा दे बाद मैं खुद मानू बृद आश्रम छड़ आऊंगा कल दे बाद क्यू आज ही क्यू नहीं अरे कल दी पूजा दी इन्नी त्यारी करनी है तू इकली कि में करेंगी अते कल जद लोक आउनगे ता मा दे बारे विच्च पुछनगे ना इसलई कल दे बाद जा परसों ना ही कल दे बाद अते ना ही परसों ता कद रोहित हैरानी नाल कहनदा है मतलब कल शाम तक पूजा खतम हो ही जावेगी इसलई पूजा खतम हुंदे ही इना नू बृद आश्रम छट आउना अच्छा ठीक है मेरी मा जैसा तू कहें बोल दे होए रोहित संगीता नू गले नाल लगा लिन्दा है इद्धर मा कल दी पूजा दी त्यारी कर रही हुंदी है मा नू इस गल दा बिल्कुल वी पता नहीं हुंदा है कि अज उना दा आखरी दिन इस कार विच है समय अपनी चाल नाल चल्दा है अते स्वेर हो जान्दी है देर रात तक काम करने दे बावजूद वी अज मा सूरज दे उदे होने तो पहला ही मा जाग जान्दी है अते बड़े ही उतसा नाल पूजा दी त्यारी विच लग जान्दी है होली होली समय बीत दा है अते कार विच महमान आउना शुरू हो जान्दे हन मा सार्या दी आव पगत विच लग जान्दी है उपर तो माहराणी दा पाशन अलग मतलब संगीता पंडित जी वी आ जान्दे हन अते पूजा चलू हो जान्दी है मा वी पूजा विच बैठने दी त्यारी कर रही हुंदी है जदी बेटे दा फर्मान आउंदा है मा तुसी पूजा विच बैठके क्या करोगी असी सबता है है ना इते तुसी जाओ अते सारे महमाना दा ख्याल रखो जाओ मा रोहित होली नाल अपनी मा दे कन्ना विच कहन दा है मा रोहित दी गल सुन चूप चाप अखा विच हंजू दबाये चली जान दी है दूर कोन्ने विच खडी हो के बच्चे दे बारे विच सोच दी हन जिस बच्चे दे लई मैं इनने दिना तक सब सेंदे आई आई आज उस बच्चे नूँ हत तक लगाउन नहीं जित्ता गय मैंनू देख रहे हो ना तो अड़ा बेटा किन्ना वड़ा हो गया उन तो अड़े बेटे नू मा दी कोई जरूरत नहीं मैंनू हुन अपने कोल बुला लो ना हुन हिमत नहीं रही मेरे विच मा अपने पती नू याद कर दे मन ही मन कहन दी है उन समय आउंदा है बच्चे दे नाम करन दा मा टक टकी लगा देख दी है कि उना दा बेटा इक बार ता जरूर उना तो पुछन आएगा पर शायद यी उना दी गल्त फेहमी सी रोहित अपने बच्चे दा नाम करन कर चुका हुन दा है हुन रोहित नाम करन करके पंडित जीतों आशिर्वाद लेंदा है अते फिर मा देवी पैर चुके आशिर्वाद लेंदा है रोहित दे पैर चुन दे ही मा अपने आपनू रोक नहीं पाउंदी है रोन लग दी है क्या नाटक है मा इवें क्यों रो रही हो तो अन्नू दिखदा नहीं किन्ने सारे महमान आये होए हन क्या तुसी इन सब चाहूंदी हो कि असी तो अन्नू ठीक नाल नहीं रखदे जा फिर इसाबित करना चाहूंदी हो कि असी तो अड़ा ख्याल नहीं रखदे रोहित दंदा नू पीस दे होए कहनदा है नहीं बेटा नहीं मैं बहुत खुश हां बेटा सदा सुखी रहे तूं बोल दे होए मार उन्दे होए अपने कमरे विच चली जान्दी है मैं ता तो हन्नू पहला ही किया सी इना नू ब्रिद आश्रम छड़ाओ पर तुसी सी की मेरी गल सुन दे ही नहीं हुण देखो सब दे सामने होया ना नाटक हुण होया तो अड़ा दिल खुश बोल दे होए संगीता गुस्से नालचीक दे होए बच्चे नू लेके अपने कमरे विच चली जान्दी है होली होली कर सारे महमान वी चले जान्दे हन अते शाम हो जान्दी है संगीता दे कहे अनुसार रोहित अपनी मानू बृत अश्रम छट्णे दे लई उना दे कमरे विच जान्दा है मा तो अनू लेके किते जाना है चलो कमरे दे अंदर प्रवेश करदे ही रोहित कहन्दा है पर बेटा किते मा हेरानी नाल कहन्दी है तो अनू जिन्ना किहा गिया है तुसी उन्ना करो अपना समान चुको अते मेरे नाल चलो ठीक है बेटा जैसी तेरी मरजी बोलदे होए मा अपना समान चुक दी है कर तो जान्दे वक्त मा दाकले जा फटल लगदा है उरोन लगदी हन् शायद उन्ना नू वी पता लग जान्दा है की ही पल उन्ना दा आखरी पल है इस कर विच जिस कर नू मा अपने खून पसिन्ने नाल कमाये होए पैसे नाल इक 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 इट जोड जोड के कर बनाई सी अज उसी कर तो उँ हमेशा दे लई अलविदा कह रही सी पले मा हुने इस गल तो अनजान सी पर दिल ता मा दा सी ना बेटे दी हर इक गल समझ दी सी मा बिना सवाल की ते चुप चाप उस कर तो निकल जान दी है बाहर खड़ी गड़ी विच बैठ दी है अते आश्रम दे लई निकल गई मा मन ही मन पगवान नू दूआ कर रही हुन्दी है की काश काश इस सफर खतम ना हो हे मेरे मालिक मेरे खुदा तेरे तो बस इक ही दूआ है बस तू इन्नी किरपा कर की अजमा गल्त साबित हो जाए पर समय नू कोन रोक सकदा है कुजी ही देर विच उबरिद आश्रम पहुँच जान्दे हन हुन सामने लगे बोड नू पढ़के मा अंदर तो तुट जान्दी है रोहित उना दा बैग चुकदा है अते अंदर आश्रम विच जाके रख दिन्दा है देखो मा तुसी सानू गल्त ना समझना कर विच सही नाड तो अड़ी देख पाल नहीं हो पार ही सी इसलही मैं फैसला किता की मैं तो अनू इत्थे छट दा देखो इत्थे तो अड़ी ही उमर दे किन्ने सारे लोक हन इत्थे तो अड़ी देखपाल वी चंगे नाल हो जाएगी अते तो अड़ा मन वी लगा रहेगा बोलदे होए रोहित मा दे पैर छूंदा है मा कंबदे होए हत नाल रोहित नू आशिरवा दिन्दी है अते रोहित नू अलविदा कहनदी है आश्रम तो निकल दे वक्त रोहित देवी अख़्ा विचहन्जू आ जान्दे हन फिर वी रोहित पलट के एक बार वी नहीं देखदा है सिद्धे निकल जान्दा है होली होली समय भी इद्धा है संगीता होर वी जादा जिद्धी अते बत्तमीज हुंदी जान्दी है रोहित हुन संगीता तो काफी परिशान हो जान्दा है दिन प्रती दिन संगीता दा वेहवार होर वी जान्दा खराब हुंदे जान्दा है कर दा वी कम रोहित नू ही करना पेंदा है हुण रोहित नू मा दी याद सताओं लग दी है रोहित मान नहीं मान ठान लेलदा है कि उँ बरिद्ध आश्रम तो अपनी मान वापिस ले आएगा अते हुँ सगीता नू बिना दसे मान लियाऊन बरिद्ध आश्रम निकल पहलदा है रोहित मान विच कई सुपने देखदा है कि मा आएगी ता ही करांगे उँ करांगे ऐसे वैसे हजारों सुपने आश्रम पहुँचदे ही रोहित चाटलल अंदर जानदा है अते इद्धर उद्धर मान नू लब लगदा है क्या होया बेटा किस नू लब रहे हो इक बजुर्ग बाबा कहनदे हन बाबा हुँ मेरी मा रोहित रोंदे होए कहनदा है कौन रोहित जी बाबा मैं रोहित हाँ तुसी मेरी मान नू जानदे हो बेटा तुसी आउने विच बहुत देर कर दिती है मतलब तेरी मादा नाम शार्दा सी ना जी बाबा क्या होया मेरी मानू उन इस दुलिया विच नहीं रही बेटा क्या रोहित दी अख्खा फटी दी फटी रह जान दी हन। हा बेटा जद तुसी अपनी मानू इत्थे छट के गए सी ना बिचारी बहुत रोही सी बहुत याद करदी सी तेलनू अते नाल ही अपने पोते लूँ वी उन दी बस इक्की ही आखरी इच्छा सी अपने पोते लूँ गोद विच लेडे दी बाबा काद होया इही सब जद त चार दिन बाद ही मा नहीं मा नहीं तुसी ऐसा नहीं कर सकती हो मा तुसी सा नू छट के नहीं जा सकती हो मा नहीं मा नहीं वापिस आजाओ मा इक बार मेरे सिर पर हत फेर दो मा हत फेर दो मा वापिस आजाओ मा वापिस आजाओ मा रोही तुथे ही फुट फुट के रोन ल इवे तुठ दे नहीं बेटा जो आया है उसनु अज नहीं ता कल जाना ही है इह लो बेटा इह ए स्वेटर तेरी मा अपने पोते दे लई त्यार कीती है स्वेटर रोहित देहत वीच दिन्दे हुए बाब्बा उत्थे तो चले जांदे हन रोहित पूरी तरा नाल तुट जांदा है रोहित दा कलेज्जा फट रहा हुंदा है उसनु हून पलीपाती अपणी गलती दा आहसास हो चुका सी पर हुण करवी क्या साकदा सी, हुण ता बहुत देर हो चुकी सी, जिसनु जाना सी उता चली गई, हुण पश्ताने नाल क्या फाइदा, जेकर रोहित समे रहन दे, इस समझ जान दा ता, शायद आज मा उना दे नाल हुन दी, शायद सब ठीक हुन दा, पर रोहित दी अखा पर ता, संगीता नाम दी पट्टी बन्नी सी, संगीता दी गल्ला विच आके, रोहित जीवन दी सब तो, वड़ी गलती ही नहीं बलकी, जीवन दा सब तो, वड़ा पाप कर चुका सी, जिस दा प्राश्चीत, शायद कुझ वी नहीं सी, पगवान वी कद आप जीवन दी माफ न करे ऐसे इनसान नू, रोहित अते संगीता जैसे लोकका नू ता, इक इनसान वी कहना पाप जैसा लगदा है, शायद उह मां रोहित नू माफ कर दे, क्योंकि मां दा दिल बहुत बड़ा हुंदा है, पर पगवान कदी माफ ना करे, ऐसे लोकका नू रोहित रोंदे रोंदे आश्रम तो बाहर निकलदा है अते उत्थे ही इक पारक विच जाके बैठ जानदा है कुछ देर बाद इक काफी उमर दराज व्यक्ती आउंदे हन अते रोहित दे कोल बैठ दे होए कहनदे हन अरे रोहित बेठा तू इत्थे जी बाबा होर दास तेरी मा की में है मा ता हुन नहीं रही बाबा मा हुन नहीं रही रोहित रोंदे होए कहनदा है क्या क्या होया उना नू बाबा दे पुछने पर रोहित सारी गल बाबा नू दास दिन्दा है पगवार ना करे तेरे जैसा दानव बेटा किसी नू हो अरे बेटा तू क्या जाने शार्दा क्या सी जद तेरा जनम वी नहीं होया उस तो पहला ही तेरे पिता दी मोत हो गई सी तेरे पिता दी मोत होने दे एक मिहने बाद तेरा जनम होया अते तेरे जनम हुंदे ही तेरे चाचा चाची ने तेरी मानू कर तो बाहर कट दिता सी बेचारी दारोरों के क्या हाल होया सी इस दर्दनू सिर्फ शार्दा ही जान दी है अरे दान्व तेरे पैदा हुंदे ही क्यूना मार दित्ती उतेनू तेरे पिता दी मोत दे बाद जेकर हुँ जिन्दा सी ता सिर्फ तेरे लई उस दे कोलना ता रहने दे लई कार सी अतेना खाने दे लई पैसा सड़का पर तो कच्रा चुन चुन के वो तेरा पेट पर दी सी कई बार ता सड़का पर बैट के तेरे लई पीख तक मंगी कई रात कई दिना तक वो पुखे पेट सोई पर तेन्नू कदी पुखा ना रहन दिता करकर जाके पांडे साफ करना चाडू पोच्चा इस सब करके पैसा इकठा कीता अते इक छोटा जहा कर लिया फिर खोण पसिना इक करके काम कर दी रही अते तेन्नू पड़ा लिखा के इन्ना वड़ा बना दिता की तू अपनी मानू ही करतो बाहर कट दिता अरे नलायक शारदा सिर्फ एक मा नहीं साक्षात देवी सी उसदे जीने दी आशा सिर्फ तू सी तू तेन्नू गलती नाल वी इक छिक वी आजन्दी सी ता हू पूरी रात बिना पलक चपकाए तेरे कोल बैठी रहन्दी अपनी जान तो वी वद के हू तेरे नल प्यार कर दी सी अच्छा सिला दिता है तू अपनी मा दी ममता दा पगवान तेन्नू कदी माफ नहीं करेगा कदी माफ नहीं करेगा जा बेटा जा तेन्नू तेरे किते दी सजा तेरा बेटा खुद तेन्नू देगा जदी तू समझेगा दर्द क्या हुंदा है जा बेटा मेरी बद्वा तेन्नू जरूर लगएगी जरूर लगएगी इन्ना कहनदे कहनदे ओ बाबा रोपेंदे हन बाबा मेरे तो बहुत बड़ी गलती होई है मैं बहुत बड़ा पाप क में नरक वीच वी जगा नहीं मिलेगी रोहित रोंदे होए कहनदा है बाबा उत्थे तो उठके चले जानदे हन रोहित उत्थे ही पारक वीच बैठा अपनी मानू याद कर फुट फुट के रोरिहा हुंदा है लव यू मा पलीज इक वार मुड आओ मा पलीज इक वार मुड आजाओ मैं वादा कर दा हां तो अनू कदी तो अड़ी अख्था वीच हन्जू आउन नहीं देवांगा रोहित उत्थे ही पारक वीच बैठे फुट फुट के रोरिहा हुंदा है रोहित कार जान्दा है अते संगीता नू मा दे मरने दी खबर दास्दा है संगीता चुठे हंजू वहंदी है अते बहुत दुख प्रगट कर दी है रोहित अंदर ही अंदर संगीता दे पाव नू समझ रहा हुंदा है होली होली दिन बितन लगदे हन रोहित दा बच्चा वी वड़ा हों लगदा है उदो में उसनू हर खुशी देना जाओंदे हन पर संगीता फिर वीकार वीच हमेशा ही कलेश करदी रहंदी है होली रोहित नू सब समझ वीच आज अंदा है कि गलती किस्दी सी मा दी जा संगीता दी इंसान अपने कर्मा नू पूल जांदा है पर पगवान कदी नहीं पूल दे हन उना दे कोल इंसान दे किते हर कर्मा दा हिसाब रहंदा है वक्त ने कर्वट बदले आते अज बी साल बाद इक विद्वा उरत अपने पूत ते नू तो उना दे कार वीच उना दे कार दे किसी कोणने वीच पाय रहने दी पीख मांग रही हुंदी है अते दोननों उस दा समान भार सुट के उसनू कर तो कड दिन दे हन क्यूंकि अज अपने पती दे शराद पर उस दो चार ब्रामना नू पोजन कराना चाहुंदी सी उसनी गलती बस इन्दी ही सी उसने पती जो एक साल पहला एक एक्सिडेंट वीच मारे जा चुके सी वो कोई होर नहीं संगीता रहन दी है उसनू समझ वीच आ जानदा है कि आज मैं उत्थे ही खड़ी हा जित्थे कल मेरी सास खड़ी सी अज उसनू एहसास हो जानदा है कि उपने द्वारा किते गए कर्मा नू ही पोग रही है उसने सामने उही आ रहा है जो उसने अपने बड़े बजुर्ग दे नाल कीता है उसमा दी तरफ मू कर खड़ी हो के चीक के माफी मग दी है मा में नू माफ कर दो आज उख खुद अपने आपनो कहन दी है जैसी करनी वैसी परनी स्टोरी की में लगी लाइक कमेट करके जरूर दस्या जी स्टोरी नू एड़ तक सुन लई बहुत बहुत अन्वा जी